हालो दोस्तों आप सबका मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बहुत ही इजी तरीके से हुममेड एक करी इसके लिए सबसे पहले हम लोगोंने अंडों को हाड बॉयन कर लिया है और इसे तुथपीक की साहता से अच्छे से इसमें हम लोग प्रिक कर देंगे ताकि जब हम लोग अंडे को फ्राइ करें तो यह बीच से फटे नहीं इसलिए हम लोग हरेकंडों में अच्छे से तुथपीकी साहता से प्रिक कर देंगे एक करी बनाने के लिए हम लोग ने यहां पे 200 ग्राम प्याज को अच्छे से डाइस कर लिया और साथी 200 ग्राम टोमेटो को भी डाइस कर लिया है यहां पे हम लोग ने पौडर मसालों में लिया है कॉरियंडर पौडर जीरा पॉडर, हल्दी पॉडर, शौफ का पॉडर, अंडा करीब शौफ का पॉडर बहुत चाहता है इसलिए शौफ पॉडर जड़ी उच करें, ब्लेक पॉडर, कास्मेरे मिर्चे और काला नमक जैसे हम लोग टोमाटो टोमाटो एंडाटो अदता और ज्लली से गड़ए, इसलिए इसमेंम लोग आट करेंगे नमक ताकि टोमेटो बहुत चल्दी से आसानी से गल जाए देख सकते हैं टोमेटो भी अच्छे से गल चुका है इसे भी अच्छे तरह से फॉराई कर लेना और इसका ठंडा करके पेस्ट बना लेना है अब एक पैन में फिर से हम लोग एक टेबल एस्पून वायल ले लेंग मैं यहाँ पेस्टीय ट सिआओ कर ला चाहँ तो देफ्राय कर सकते ह forecasts और अच्छा अधा है तो आप शाह तो आप देफ्राई भी कर सकते हां अब आर अगारे इस पैन धो टेडी है थाहऊ टेबलजी सपून मस्ट्डड वायल लेंगे और तेल जाओ अच्छेत टेल से गर प्रफित घेल ना 50 गया इसमें ज्यादा पानी नहीं तो बहुत ज्यादा चीते उने के मैंने थ्ञादा पानी एक्स्ट्रा आड़ कर दिया था इस ग्रेवी को अच्छे तरह से अंड़ चीते अच्छा आप तरह से आपका एक ग्रेवी को अच्छे तरह से अ शिच चानल अब देख सकते हैं एक ना मसाला अच्छे से तेल छोड़ने स्टार्ट कर चुका है तब इस पर हम लोग खरें जो पॉड़र थे ऑड़ करेंगे सब से पहले कॉरेंडर करेंगे साथ ही आड़ करेंगे जीरा पॉडर कि उसके बाद घल्दी पॉडर मी एट कर देंगे। और सौ पॉडर मीर्च चाहीं अप्छाग कर देंगे। सब्सक्राइड लूप करेंके हम पाने नियुक्त चाहे हैं, अप्छे तरह से ने लगार सकते। ताकि जो पॉडर्ड मसाले आप आपले लापल, मालब लाद माइट समारे लाप है पासा मढलब लापिल माइट आपनी रहरा हूं देने के बाद इसे ढखके हम लुग पहली बार 10 मेट लिए पका लेंगे कर दे निर्फों के बाद हम रखकनहटा कर रख्रेंगे फक्रों हरा थे कि यह त्रीमर के एम कांशनरी में तिए कसूरी में थी हलका साई एड कर देंगा उसे मिक्स करके लास्ट के चार या पाँच मेट के लिए हम लोग इसे ढके फिर से पका लेंगे चार से पांच मेट बाद हमारा जो अनडा करी है वो रिडी है अब जिसमें एक चीछी कम यह है धनियापत्त इसमें हम अच्छे स दनिया पत्ता को एड़ कर देंगे मिक्स कर देंगे और हमारा एक करी रेडिय है हमारा एक करी वेडियो चुका है यह बहुत हिट्टेस्टी बनाया आप लोग एक पर इससे जहूर ट्राइब करें वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सब का बहुत-बहुत तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और स्रेया जूर करें थैंक यू